सांस बुरी तरह फूली हुई थी, होश गायब। क्या बात है विनीता, तुम इतनी घबराई हुई क्यों हो? विमल से रहा न गया। उसके होंठ कान पे ऐसा लगा जैसे कुछ कहने के लिए पूरी ताकत लगा रही हो और फिर वह कामयाब हो गई। होठों के बीच में से कमजोर आवाज निकली, मैं मैं एक ऐसी खबर लाई हूं जो तुम्हारे छक्के छुड़ा देगी। दोनों के दिल बुरी तरह धड़के। नसीम ने पूछा, ऐसी क्या खबर है? वह वो सुरेश नहीं है। क क्या? दोनों उछल पड़े, कौन सुरेश नहीं है? वह वही जो कोठी में रह रहा है, जिसे अब तक हम सुरेश समझ रहे थे। क्या बक रही हो तुम? विमल दहाड़ उठा। म मैं सच कह रही हूं, वो सुरेश नहीं है, वो सुरेश नहीं है। फिर कौन है? म मिक्की, वो मिक्की है, सुरेश का बड़ा भाई। म मिक्की? दोनों के हलक से चीख सी निकल गई। सारा ब्रह्मांड अपने सिर के चारों ओर सुदर्शन चक्र के मानिंद घूमता नजर आया और वह नसीम थी जिसने खुद को विमल से पहले होश में लाते हुए पूछा, या ये कैसे हो सकता है? मिक्की कैसे हो सकता है? वह मिक्की ने तो अपने कमरे में आत्मा वह वो सुरेश की लाश थी। मिक्की ने सुरेश का कत्ल उसी दिन कर दिया था। सुरेश की लाश को अपनी लाश शो करके मिक्की ने डायरी आदि से ऐसा षड्यंत्र रचा जैसे उसने आत्महत्या कर ली हो। वास्तव में मिक्की उसी दिन से सुरेश बना कोठी में रह रहा है। ओह, नसीम के मुंह से निकला। फिर विनीता ने दूसरा धमाका किया, रहटू मिक्की का दोस्त है, वो मिक्की के सुरेश बन जाने से वाकिफ ही नहीं है, बल्कि उसकी मदद भी कर रहा है। रहटू का यहाँ आना, सुरेश के मर्डर की बात करना आदि सब एक चाल है, एक साजिश। कैसी साजिश? नसीम ने पूछा। तुम्हारी हत्या की साजिश। म मेरी हत्या? नसीम बानो के होश उड़ गए। हाँ, विनीता कहती चली गई, कुछ देर पहले यहां से रहटू ये प्रोग्राम सेट करके गया होगा कि कल तुम्हें सुरेश को साथ लेकर बुद्धा गार्डन जाना है और वहां वो जहरयुक्त आइसक्रीम खिलाकर सुरेश का मर्डर कर देगा। हाँ, मगर नहीं, वो मर्डर सुरेश का नहीं बल्कि तुम्हारा करने वाला है। असल में जहरयुक्त आइसक्रीम तुम्हें दी जाएगी। क्यों? उनकी नजर में एकमात्र तुम ही हो जो सुरेश बने मिक्की को जानकीनाथ की हत्या के जुर्म में फंसवा सकती हो, अतः वे तुम्हें ठिकाने लगा देना चाहते हैं। ओह, अपनी हत्या का प्लान सुनकर नसीम के रोंगटे खड़े हो गए थे।
बहुत देर से चुप विमल ने पूछा, ये सब विस्फोटक जानकारियां तुम्हें कहां से मिली? हमारे बीच तय हुआ था न कि सुरेश की स्वीकारोक्ति के रहस्य को जानने के लिए उसकी हर एक्टिविटी पर नजर रखनी होगी, सो मैं ऐसा किए हुए थी और इसी के तहत मैंने नीचे वाले फोन पर रहटू और मिक्की के बीच होने वाला सारा वार्तालाप सुना है। दोनों की आवाज मुझे बिल्कुल साफ साफ सुनाई दे रही थी। विस्तार से बताओ, फोन पर उनकी क्या बातें हुई? बिना हिचके विनीता एक सांस में बताती चली गई। सुनते सुनते नसीम और विमल के रोंगटे खड़े हो गए। उन्होंने तो कल्पना भी नहीं थी वे स्वयं इतने बड़े, गहरे और जबरदस्त षड्यंत्र के बीच फंसे हुए हैं। और फोन पर हुई लगभग पूरी वार्ता सुनाने के बाद विनीता ने कहा, फोन के बाद मेरे छक्के छूट गए। दिमाग में सिर्फ एक ही बात आई, ये कि इस वक्त तुम दोनों यहाँ होगे, सो सारा राज बताने गाड़ी उठाकर सीधी भागी चली आई। परंतु परंतु रास्ते में मेरे साथ एक और रहस्यमय बात हुई, निश्चय नहीं कर पा रही हूं कि उस बारे में तुम्हें कुछ बताने की जरूरत है या नहीं। ऐसी क्या बात है? विमल का लहजा कांप रहा था। स सोच रही हूं कि सुनाने के बाद कहीं तुम मेरा मजाक न उड़ाओ। नसीम ने कहा, तुम बोलो, यह वक्त सस्पेंस बनाने का नहीं है। जब गाड़ी ड्राइव करती हुई आ रही थी तो रास्ते में एक स्थान पर मुझे ऐसा लगा जैसे गर्दन पर किसी चींटी ने बहुत जोर से काटा हो। ये कहकर मजाक न उड़ाना कि भला चींटी के काटने की बात भी जिक्र लायक है, क्योंकि क्योंकि उसे ध्यान से देखती हुई नसीम ने सवाल किया। उस वक्त से मैं अपना सिर चकराता महसूस कर रही हूँ। नींद सी आ रही है मुझे, आंखें बंद हुई जा रही है। जाने कैसी चींटी थी वह की आंखें खुली रखने के लिए मुझे बहुत मेहनत करनी पड़ी रही है। नसीम और विमल के दिल की धड़कनें मानो रुक गईं। दोनों की नजरें मिली। आंखों में एक अजीब खौफ था। विनीता ने पूछा, तुम एक दूसरे को इस तरह क्यों देख रहे हो? नसीम और विमल की नजरें पुनः मिली। विनीता के सवाल का जवाब उनमें से किसी ने नहीं दिया, बल्कि विमल ने उल्टा सवाल किया, चींटी ने कहाँ काटा था? यहां। उसने अपनी गर्दन पर उंगली रखी। नसीम ने झुककर उस स्थान को देखा। विमल तब विनीता की आंखों में झांक रहा था, उन आंखों में जिनमें उसे हमेशा सात समंदर नजर आया करते थे, इस वक्त वीरानी नजर आए। दूर दूर तक सिर्फ वीरान ही वीरानी। उधर नसीम के हलक से एक डरावनी चीख निकल गई। क क्या हुआ? विनीता ने बौखलाकर पूछा। विमल स्वयं भौचक्का नसीम को देख रहा था और नसीम की हालत आजाद शेर के सामने बंधी बकरी से भी बदतर थी। जाने क्या सूझा उसे की झपट कर उठी, छलांग लगाकर कमरे का दरवाजा अंदर से बंद कर लिया। विमल ने लगभग चीख कर पूछा, बात क्या है नसीम? विनीता मरने वाली है, उसके मुंह से वहशियाना अंदाज में निकला। क क्या? इसे किसी ने जहर बुझी सुई चुभोई है, गर्दन पर एक बहुत छोटा सा धब्बा है, ठीक नीले थोथे की तरह नीला। न, नहीं, विमल के हलक से चीख निकल गई। और विनीता, उसे तो मानो लकवा मार गया। किसी महापुरुष के श्राप से जैसे वो तत्काल पत्थर की शिला में बदल गई थी।
अवाक, हतप्रभ, भौचक्की मारे आतंक के नसीम और विमल के चेहरे निस्तेज नजर आ रहे थे। कई मिनट तक सन्नाटा छाया रहा। फिर विनीता, विनीता, उसके दोनों कंधे पकड़कर विमल ने झंझोड़ा। आ, जैसे समाधि टूटी हो। याद करके बताओ, जिस वक्त सुई चुभी थी उस वक्त तुमने अपने आसपास किसी आदमी को देखा था क्या? यदि हाँ, तो वह कौन था विनीता, कौन था वह? वह, विमल। विनीता की आवाज मुंह से नहीं, किसी अंधकूप से निकलती महसूस हुई। मुझे बचा लो, मैं मरने वाली हूं विमल, मुझे बचा लो। वातावरण में सनसनी दौड़ गई। जहर का तो जो असर विनीता पर था वह था ही, उससे ज्यादा असर था इस एहसास का कि उसके जिस्म में जहर पहुंच चुका है और वह मरने वाली है। इस आतंक ने उसे समय से पहले ही मौत के करीब ला दिया था। विमल उससे अपने सवाल के जवाब की अपेक्षा कर रहा था, जबकि उसने दोनों हाथों को बढ़ाकर विमल का गिरेबान पकड़ लिया। दांत भींचकर उसे झंझोड़ती हुई हिस्टीरियाई अंदाज में चिल्लाई, मैं मरने वाली हूं विमल, तुम कुछ करते क्यों नहीं? मैं कहती हूं कुछ करो, मुझे बचा लो, बचा लो मुझे। म मैं। विमल बौखला गया, क्या करूं मैं? अचानक नसीम ने आगे बढ़कर पूछा, ये बताओ विनीता, उस वक्त अपने आसपास तुमने किसे देखा था? शायद अंदाजा हो कि तुम्हारे खून में मिलाया गया जहर किस किस्म का है, तब वैसा ही इलाज किया जाए। विनीता ने जवाब देने के लिए मुंह खोला और यह प्रथम अवसर था जब विमल और नसीम ने उसके मुंह में नीले झाग देखे। वो कहती चली गई, मैंने किसी को नहीं देखा, वहां कोई नहीं था, सिर्फ चींटी के काटने का एहसास हुआ था। मगर तुम लोग कुछ करते क्यों नहीं? मेरा सिर चकरा रहा है, आंखें बंद हुई जा रही है, मुझ पर खड़ा नहीं हुआ जा रहा विमल, कुछ करो। विमल किन कर्तव्य विमूढ़। ये हादसा तुम्हारे साथ कहाँ हुआ था? नसीम ने पूछा। ग गाड़ी में, जब मैं ड्राइव कर रही थी। नसीम ने पुनः पूछा, क्या उस वक्त गाड़ी में तुमने अपने अलावा किसी को? यही बात बार बार पूछकर तू समय बर्बाद क्यों कर रही है? विनीता पागलों की तरह आंखें बाहर निकालकर गुर्राई, एक बार कह चुकी हूं कि मैंने किसी को नहीं देखा, कान खोलकर सुन ले, वहां कोई नहीं था, अब कुछ कर, अगर मैं मर गई तो सुरेश की दौलत का जर्रा भी तुम दोनों में से किसी को नहीं मिलेगा, मुझे बचा लो, तुम कुछ करो विमल। क क्या करूं? झाग उसके होठों से बाहर आने लगे थे, आंखें पुतलियों की चारदीवारी पार करने लगी और मरने से पहले ही निस्तेज पड़े चेहरे वाली विनीता ने पुनः कहा, किसी डॉक्टर को बुलाओ, वो मुझे बचा सकता है, मेरे मरने के बाद तुम दोनों कंगाल हो जाओगे, किसी को एक फूटी कौड़ी भी नहीं मिलेगी। विमल ने नसीम की तरफ देखा। उसका आशय समझकर नसीम बोला, अगर यहाँ कोई डॉक्टर आया, खासतौर से विनीता के लिए, तो सारे भेद खुल जाएंगे, लोग जान जाएंगे कि हमारे क्या संबंध है। हरामजादी। विनीता विमल का गिरेबान छोड़कर उसकी तरफ झपटती सी गुर्राई, यहाँ मैं मरने वाली हूँ और तुझे भेद खुलने का डर सता रहा है।
मगर विमल और नसीम के बीच का फासला वह तय न कर सकी और रास्ते में ही बुरी तरह लड़खड़ाने के बाद धड़ाम से फर्श पर गिरी। आंखें उलट चुकी थी। मुंह से झागों का अंबार निकल रहा था। हाथ पांव ढीले पड़ते चले गए। कोशिश करने के बावजूद वो फर्श से उठने में कामयाब न हो सकी। चेहरा नीला पड़ता चला गया और फिर वह बार बार यही कहती हुई कि मैं मरने वाली हूं, रोने लगी। फूट फूट कर नसीम और विमल ठगे से खड़े थे। ये सच्चाई है कि विनीता को अपनी आंखों के सामने मरती देख उनकी समझ में कुछ नहीं आ रहा था, जिस्म मानो दिमाग रहित थे। उधर रोती हुई विनीता अचानक हंसने लगी। खिलखिलाकर विमल और नसीम के रोंगटे खड़े हो गए। हंसती हुई भी वह बार बार कह रही थी कि मैं मरने वाली हूं, और यही कहते कहते अचानक उसके जिस्म को एक तीव्र झटका लगा और फिर सब कुछ शांत। मुंह से झाग उगलती हुई वह फटी फटी आंखों से कमरे की छत को घूरती रह गई। इस दहशत से ग्रस्त कि वह मरने वाली है, अपने जीवन के अंतिम क्षण से विनीता शायद पागल हो गई थी। जहर और दहशत ने मिलकर उसके प्राण हर लिए थे। नसीम और विमल अभी तक हतप्रभ खड़े थे। किंकर्तव्य विमूढ़। विनीता की मौत के भयानक मंजर ने उन्हें इस कदर अपने शिकंजे में कस लिया था कि उन्हें स्वयं यह एहसास नहीं हो रहा था कि उनका अपना भी इस दुनिया में कोई अस्तित्व है या नहीं। फर्श पर पड़ी लाश उनकी टांगें कपकपाए दे रही थी। काफी देर बाद बचपन से आज तक की सारी शक्ति समेटकर विमल ने कहा, ये क्या हो गया नसीम, हमारे देखते ही देखते क्या हो गया ये? सारे पासे उलट गए हैं। नसीम बड़बड़ाए, किसने किया है ये? विनीता का हत्यारा कौन हो सकता है? श शायद मिक्की, सुरेश बना मिक्की। म मगर मेरे ख्याल से उसने ताड़ लिया होगा कि विनीता ने रहटू और उसकी बातें सुन ली है। इसका मर्डर कर देने के अलावा उसके पास कोई चारा न रहा होगा। क्या वो ये भी जान गया होगा कि विनीता हमसे मिली हुई थी? न, नहीं, इस बारे में उसे कोई इल्म नहीं हुआ होगा, क्योंकि ऐसी कोई बात ही कहीं नहीं हुई। इसके मर्डर की जरूरत तो मिक्की को इसलिए पड़ी होगी क्योंकि यह उसका भेद जान गई थी। जाहिर है कि अपना भेद जानने वाले को वह जीवित नहीं छोड़ सकता था। म मगर सुई इसे कार में चुभोई गई और कार को ये कोठे की तरफ लाई है। वो अभी भी नीचे खड़ी होगी, अगर वो कार के साथ यहां तक आया हो तो। नसीम अवाक रह गई। फिर एकाएक वो फोन पर झपटी। सुरेश की कोठी का नंबर डायल किया। मुश्किल से एक बार बेल बजने के बाद रिसीवर उठा लिया गया। दूसरी तरफ से सुरेश की आवाज उभरी, हेलो सुरेश हियर. मैं बोल रही हूं सुरेश, नसीम ने संतुलित स्वर में कहा। ओह हाँ, बोलो। तुम्हारे आसपास कहीं विनीता या काशीराम तो नहीं है? नहीं। अच्छी तरह चेक करके बताओ, मुमकिन है कि उनमें से कोई तुम्हारे पास हो। नहीं हो सकते, काशीराम शॉपिंग के लिए बाजार गया है और विनीता कुछ देर पहले जल्दी जल्दी तैयार होकर जाने अपनी गाड़ी में कहाँ गई है?
जल्दी जल्दी तैयार होकर। हाँ, काशीराम ने बताया कि वह बहुत जल्दी में थी। खैर छोड़ो उसे, ये बताओ कि फोन तुमने कैसे किया, क्या इंस्पेक्टर फिर आया था? नहीं। फिर? मनु और इला ने कल शाम को तुमसे बुद्धा गार्डन में मिलने के लिए कहा है। अब क्या परेशानी है उन्हें? मैं समझ न सकी, पूछा भी, मगर कहते हैं कि बुद्धा गार्डन में ही बात होगी, तुम्हारे साथ उन्होंने मुझे भी बुलाया है। क्या वे फिर कोई नई मांग रखने वाले हैं? कह नहीं सकती। कल मेरे पास टाइम नहीं है, एक बेहद जरूरी काम है मुझे। ल, लेकिन वहां जाना पड़ेगा सुरेश, मनु और इला ने धमकी दी है कि यदि हम उनसे मिलने नहीं पहुंचे तो वे इंस्पेक्टर महात्रे को सब कुछ बता देंगे, यही ना? हाँ। अब सचमुच इनका कोई इलाज सोचना पड़ेगा। नसीम, ये उतने ही सिर पर चढ़ रहे हैं जितनी इनकी मांगे मानी जा रही है। आज पैसा लेते हैं, कल फिर धमकी देने लगते हैं। ऐसी स्थिति में इन्हें कब तक बर्दाश्त किया जा सकता है? बात तो ठीक है, किंतु मजबूरी है सुरेश, हमारी उंगली दबा हुई है। सुरेश की आवाज में उधर से मिक्की ने गुर्राकर कहा, ठीक है, ये उंगली हमें निकालनी पड़ेगी, शायद मैं कल ही सब कुछ ठीक कर दूं। तो कल शाम ठीक छह बजे बुद्धा गार्डन के मुख्य गेट पर मिलो। ओ के। नसीम ने रिसीवर रख दिया। अभी तक हक्का बक्का विमल उसे फोन पर बात करते देख रहा था। नसीम के मुंह से निकलने वाली एक एक बात उसने बहुत ध्यानपूर्वक सुनी थी। उसकी तरफ पलटती हुई नसीम ने कहा, विनीता का हत्यारा मिक्की नहीं है। क्या मतलब? वो उछल पड़ा। विनीता को सुई चलती कार में चुभी। जाहिर है कि सुई चुभाने वाला उस वक्त कार में रहा होगा और यदि कार में था तो कोठे के नीचे पहुंचने से पहले वो कार से निकल नहीं सका होगा, क्योंकि विनीता ने कार बीच में कहीं नहीं रोकी और यहां से सुरेश इतनी जल्दी अपनी कोठी पर नहीं पहुंच सकता। मुमकिन है कि यह काम उसने रहटू से कराया हो। तुम भूल गए कि फोन पर रहटू और मिक्की की बात सुनते ही विनीता गाड़ी लेकर यहाँ के लिए दौड़ पड़ी। रहटू फोन पर मिक्की से कुछ दूर तो रहा ही होगा। मेरे ख्याल से इतना समय बीच में नहीं था कि रहटू गाड़ी में पहुंच सके। सिचुएशन से जाहिर है कि हत्यारा विनीता से पहले ही गाड़ी में छुपा हुआ था। नसीम के वजनदार तर्कों के सामने विमल चुप रह गया। नसीम कहती चली गई, जो बातें अभी अभी मिक्की ने फोन पर की है उनसे भी यह ध्वनित होता है कि हत्या से संबंध तो दूर की बात, अभी तक उसे इल्म भी नहीं है कि विनीता मर चुकी है। ऐसा क्या कहा उसने? मनु और इला के मसले पर बात करते वक्त उसने छुपे शब्दों में कल बुद्धा गार्डन में मेरे होने वाले अंत की धमकी दी है। अगर उसे यह इल्म होता कि विनीता ने रहटू से उसकी बातें सुनी है या विनीता का हमसे कोई संबंध है तो छुपे शब्दों में ये धमकी कदापि न दी होती। ये धमकी उसने ऐसे शब्दों में दी है कि यदि हम हकीकत न जानते तो मैं ताड़ नहीं सकती थी कि वो धमकी है कि हम हकीकत नहीं जानते, सो समझ में तो मेरी कुछ आएगा नहीं।
तुम भूल रही हो नसीम कि वह जबरदस्त अभिनेता है। विनीता के बताने से पहले हमें एहसास तक न हो सका कि वो सुरेश नहीं मिक्की है। मुमकिन है कि इस मामले में भी वो अपने सफल अभिनेता होने का परिचय दे रहा हो। अभिनय अलग होता है और किसी बात के जवाब में कही गई स्वाभाविक बात अलग। मैं फोन पर बात करने के बाद गारंटी से कह सकती हूँ कि सुरेश न तो विनीता का हत्यारा है और न ही विनीता के मरने की फिलहाल उसे खबर है। फिर विनीता का हत्यारा कौन है? ये जरूर सोचने वाली बात है। सोचने के लिए हमारे पास और भी बहुत कुछ है, बल्कि अगर यह कहा जाए तो गलत न होगा कि हमें जो कुछ करना है बहुत तेजी से करना है। अगर ढीले पड़े तो मुमकिन है कि सारी डोरियां हमारे हाथ से निकल जाएं। मगर अब सबसे पहले विनीता की लाश और नीचे खड़ी उसकी गाड़ी के बारे में सोचना जरूरी है। म, मेरी तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है नसीम। खुद को होश में रखो विमल, यदि इस वक्त हमने दिमाग से काम नहीं लिया तो हालात ऐसे बन जाएंगे कि फिर जिंदगी भर दिमाग से काम लेने के बावजूद हम अपने चारों ओर फैले निराशा के जाल को नहीं काट सकेंगे। मैं समझा नहीं। कोठे पर इस वक्त हमारे अलावा सिर्फ वह साजिदा है जो विनीता के आगमन की खबर लाया था। उसने विनीता की चीखें सुनी थी और अपने पैरों से विनीता को यहां से निकलते न देखेगा तो जाने क्या क्या ऊट पटांग सोचने लगेगा। अतः उसे किसी काम के बहाने कहीं दूर भेजती हूं। ठीक है। नसीम तेजी से दरवाजे की तरफ बढ़ी। सांकल खोलकर बाहर निकलते वक्त उसने किवाड़ धुलका दिए थे। विमल की समझ में कुछ नहीं आ रहा था। अपना सिर पकड़कर वो पलंग पर बैठ गया और नेत्र मूंद कर हवा में तैरते मस्तिष्क को सही स्थान पर फिट करने की चेष्टा करने लगा। तब तक वो अपने प्रयास में काफी सफल हो चुका था जब तक कि नसीम बानो वापस कमरे में आए। आते ही उसने कहा, मैंने उसे ऐसे काम से भेज दिया है कि एक घंटे से पहले नहीं लौटेगा। उसके वापस आने पर कह दूंगी कि तुम दोनों चले गए, मगर उससे पहले लाश और कार को किसी उचित स्थान पर ठिकाने लगाना है। दिन दहाड़े भला हम लाश को कहाँ ले जा सकते हैं? ये भी सही है, मगर रात शुरू होने पर तो यहाँ दिन से भी ज्यादा चहल पहल शुरू हो जाती है और तीन बजे के बाद ही कहीं सन्नाटा होता है। लाश बाहर निकालने के लिए वही टाइम उचित रहेगा। म, मगर तब तक क्या लाश यहीं रहेगी? मजबूरी है। नसीम बानो ने एक पल कुछ सोचा। मुद्रा से जाहिर था कि लाश के यहाँ रहने पर वह चिंतित है, मगर विवशता थी। बोली, ठीक है, तुम कार को कहीं ठिकाने लगाकर आओ, तब तक मैं लाश को इस सेफ के अंदर ठूंसती हूँ। विमल ने गाड़ी की चाबी उठा ली। तीस मिनट बाद टाउन हॉल के पार्किंग में खड़ी कराया हूं। विनीता की लाश को ठिकाने लगाने में शायद काम आए। ये तुमने समझदारी का काम किया। विनीता की लाश को गाड़ी की ड्राइविंग सीट पर बैठकर हम किसी सूनी सड़क पर खाई में लुढ़का देंगे ताकि गाड़ी और लाश मिलने पर पुलिस को लगे कि किसी के द्वारा जहरीली सुई चुभोने के बाद विनीता ने ड्राइविंग की और जहर का असर होते होते गाड़ी उसके काबू से बाहर होकर खाई में गिर पड़ी।
शायद यही उचित होगा। कहने के बाद थका सा विमल बेड पर बैठ गया। कुछ देर चुप रहने के बाद बोला, समझ में नहीं आता कि पलक झपकते ही आखिर ये क्या हो गया। विनीता की हत्या मिक्की या रहटू ने नहीं की तो फिर कितने की है? इस बारे में बाद में सोचेंगे, फिलहाल अपने और मिक्की के बीच चल रही जंग के बारे में सोचना ज्यादा महत्वपूर्ण है। सारे पासे उलट गए हैं। जहां हम ये सोच रहे थे कि सुरेश हमारी उंगलियों पर नाच रहा है, वहीं पता लगा कि सुरेश दरअसल सुरेश है नहीं, मिक्की है, और अगर विनीता उसकी बातें न सुनती तो हम मिक्की और रहटू के जाल में बुरी तरह फंस चुके थे। अब उसकी हैरतअंगेज स्वीकारोक्ति की वजह भी समझ में आ रही है। विमल ने कहा, दरअसल जब तुमने फोन पर ढंग से बात की जैसे जानकीनाथ के मर्डर में वो तुम्हारे साथ रहा था, तो सुरेश बने मिक्की ने सोचा होगा कि निश्चय ही सुरेश ने तुम्हारे साथ मिलकर मर्डर किया होगा। उसने सोचा होगा कि यदि अनजान बना या कोई सवाल किया तो मिक्की होने का भेद खुल जाएगा, अतः सब कुछ स्वीकार करते चले जाओ। मजे की बात यह है कि वो अभी तक सुरेश को सचमुच जानकीनाथ का हत्यारा समझ रहा है। रहटू से भी उसने यही कहा, तभी तो उन दोनों ने मिलकर अपनी नजर में उस मर्डर के एकमात्र गवाह यानी मेरे मर्डर की स्कीम तैयार की। पुलिस इंस्पेक्टर को धड़ल्ले से फिंगरप्रिंट्स देने वाली बात भी अब समझ में आ रही है। उसे मालूम था कि वो मिक्की है, सो उसके फिंगरप्रिंट्स भला सुरेश की उंगलियों के निशान से कैसे मेल खा सकते थे। ये राज पता लगने के साथ ही सारी गुत्थियां स्वतः सुलझ चुकी हैं कि वो सुरेश नहीं, मिक्की है। एक घंटा पहले और अब के हालतों में जमीन आसमान का अंतर आ गया है। अतः पिछली सारी रणनीति को भूलकर नए सिरे से नई स्थिति पर गौर करके हमें भविष्य के लिए नई रणनीति तैयार करनी होगी। जानकीनाथ की हत्या के जुर्म में सुरेश को सजा के बाद कानून सारी दौलत विनीता को मिलनी थी। इसी वजह से उसके एक हिस्सेदार तुम भी थे और मुझे तो उसमें से सारी जिंदगी कुछ न कुछ मिलता रहने वाला था ही, किंतु विनीता की मौत के बाद ये सारी स्कीम स्वतः धराशायी हो चुकी है। अब भले ही कथित सुरेश फांसी के फंदे पर झूल जाए, उसकी दौलत में से हमें फूटी कौड़ी मिलने वाली नहीं है। इसका मतलब ये हुआ कि अब सुरेश बने मिक्की को जानकीनाथ की हत्या के जुर्म में फंसाने से हमें कोई लाभ ही नहीं है। अगर देखा जाए तो सारी दौलत पर मिक्की और रहटू का कब्जा हो चुका है। मैं उनकी नजर में रास्ते का कांटा हूं ही, अतः यदि कल की उनकी आइसक्रीम वाली साजिश से बची तो वे फिर किसी दूसरे तरीके से मेरे मर्डर की कोशिश करेंगे। शायद हमेशा उनके प्रयास से बची न रह सकूं। यही स्थिति तुम्हारी भी है। देर सवेर वे विनीता और तुम्हारे संबंधों का पता लगा लेंगे और फिर उन पेशेवर गुंडों को तुम्हारा मर्डर करने में देर नहीं लगेगी। अपने एक एक शब्द पर जोर देते हुए नसीम ने कहा, अब हमें अपनी आगे की रणनीति दौलत के लिए नहीं, बल्कि उससे भी कहीं ज्यादा कीमती अपने प्राणों की हिफाजत के लिए तैयार करनी है। अगर उसका इलाज न किया गया और वे इसी तरह आजाद घूमते रहे तो हमारी जिंदगी के लिए हमेशा खतरा बना रहेगा। विनीता की लाश को मैं काफी देर पहले सेफ में बंद कर चुकी थी, तब से यहाँ बैठी इसी बारे में सोच रही हूँ। उन दोनों के खतरे से खुद को मुक्त करने की तरकीब मैंने सोची भी है, अब सिर्फ उस पर तुम्हारी स्वीकृति की मोहर लगना बाकी है।
पहले नसीम ने रहटू नाम की मुसीबत से छुटकारा पाने की तरकीब बताई। विमल ध्यानपूर्वक सुनता रहा और अंत में बोला, वेरी गुड, रहटू का इससे बेहतरीन इलाज कोई अन्य नहीं हो सकता, मगर ऐसा वह नहीं कर सकेगा। दरअसल हकीकत खोलने का मतलब होगा पुलिस को यह बता देना कि सुरेश सुरेश नहीं मिक्की है और यह राज उनमें से कोई भी मरते दम तक पुलिस पर नहीं खोल सकता। अब रहा मिक्की, उसके बारे में मुझे अपनी पूर्व योजना ही उचित लग रही है। ऐसी कोई खास बात नहीं हुई है जिसकी वजह से उस योजना में चेंज करना पड़े। क्या हत्या के जुर्म में फंसने के बाद भी पुलिस को नहीं बताएगा कि वो सुरेश नहीं मिक्की है? पहले वो अपना राज छुपाए रखने की कोशिश करेगा, मगर जब देखेगा कि किसी भी रास्ते से बच नहीं पा रहा है तो स्पष्ट कर देगा कि मैं मिक्की हूं और जब वो सुरेश है ही नहीं तो जानकीनाथ का हत्यारा वो स्वतः नहीं है। पकड़ा जाता रहे, हमारी योजना तो फेल हो ही गई न, और उसके फेल होने का सीधा मतलब होगा तुमसे वादामाफ गवाही वाली फैसिलिटी छिन जाना, क्योंकि उस स्थिति में जानकीनाथ की हत्या की एकमात्र मुजरिम तुम ही बची। सुरेश बने रहकर जानकीनाथ की हत्या के जुर्म में पकड़े जाना, फिर भी मिक्की बनकर सुरेश की हत्या के जुर्म में पकड़े जाने के मुकाबले मिक्की के लिए फायदे का सौदा होगा, और इसलिए वो मिक्की बनकर पकड़े जाने से बेहतर सुरेश के रूप में पकड़ा जाना पसंद करेगा। जरा ध्यान दो, मिक्की यह सोचेगा कि यदि मैं सुरेश के रूप में पकड़ा जाता हूं तो मुमकिन है कि जानकीनाथ के मर्डर की सजा, जो अच्छे वकीलों के कारण फांसी नहीं होगी, भोगने के बाद सुरेश की दौलत पर ऐश कर सकता हूं, मगर यदि मैंने अपने मिक्की होने का राज खोल दिया तो समझ लो सारी उम्मीदें ही खत्म कर ली। पहले तो अच्छे वकील के अभाव में फांसी हो सकती है, दूसरे यदि फांसी से कम सजा हुई भी तो उसे भोगकर जेल से बाहर आने पर सामने पुनः वही फक्कड़ जिंदगी होगी। ये तो नहीं बता सकता, मगर इतना जान लीजिए कि उसके पास आइसक्रीम के जो कप हैं उनमें से कम से कम एक में जहर मिक्स है। लेबोरेटरी जांच के बाद ये साबित हो जाएगा। दरअसल वो ये कप उसे देने वाला है जिसका मर्डर करना चाहता है। हाँ, कल जब मैंने तुमसे फोन पर कहा था कि वो जल्दी में अपनी गाड़ी लेकर कहीं गई है, तभी से गायब है। कल रात तक तो मैंने या घर के किसी नौकर ने उसे आते नहीं देखा। जब रात तक तो लौट आना उसकी दिनचर्या थी। मैं ग्यारह बजे सो गया था। सुबह जब उठा तो काशीराम ने बताया कि वह रात भर आई ही नहीं। तब मैं कुछ चौंका क्योंकि पूरी रात वह पहले कभी गायब नहीं रही। फिर भी यह सोचकर संतोष कर लिया कि रात ज्यादा पी गई होगी, नशा उतरेगा तो कुछ देर बाद लौट आएगी। मगर सारे दिन इंतजार करने के बावजूद न वो स्वयं आई और न ही फोन पर कोई सूचना दी तो मेरा माथा ठनका और अब जाकर थाने में उसकी गुमशुदगी की कंप्लेंट लिखाकर आया हूँ। उसी चक्कर में पंद्रह मिनट लेट हो गया। रहटू को जीप में बैठाने के बाद इंस्पेक्टर ने तीन सिपाहियों को उसका ठेला थाने लाने के लिए कहा। जीप जिस तेजी के साथ आई थी, टन होकर उसी तेजी के साथ वापस चली गई। सिगरेट होठों पर झूल रही थी। कश तक लगाने का होश नहीं था उसे और इस कदर होश गुम होने की वजह थी महात्रे की यहां मौजूदगी। जानकीनाथ की तिजोरी खाली करते करते उसका बैग ठसाठस भर गया। चेन बंद करके अभी खड़ा हुआ ही था कि जानकीनाथ की रिवॉल्विंग चेयर की चूचा उसके कानों में पड़ी।
अपनी तरफ से हमारा मदद करने में तुमने कोई कमी नहीं छोड़ी। हम तैरना नहीं जानते, इस जानकारी का तुमने खूब फायदा उठाया, मगर जिसकी मौत नहीं आई उसे कोई नहीं मार सकता। विमल मेहता, हमें महुआ ने बचा लिया था। बेहोश अवस्था में वह हमें अपने घर ले गया। होश में आने पर उसने बताया कि वह दुर्घटना नहीं बल्कि हमारे मर्डर की कोशिश थी। इसकी जानकारी उसे नाव से पानी उलीचते वक्त तली में बनाए गए छेद देखकर हुई। हम उलझन में पड़ गए कि हमारे मर्डर की कोशिश कौन कर सकता है। सोचा कि पता लगाने का इससे बेहतर रास्ता नहीं कि अपने मर्डर को हुआ शो कर दे। तब एक लावारिस लाश खरीदकर हमने उसे जानकीनाथ बनाया। हाँ विमल मेहता, वो एक भिखारी की लाश थी जिसे बुरी तरह फूली और वीभत्स होने के कारण तुम्ही ने नहीं बल्कि पुलिस ने भी हमारी लाश समझ लिया था। जानकीनाथ ने पूरी सतर्कता के साथ सिगार में कश लगाया और बोले, गायब होने के बावजूद ये पता नहीं लगा पा रहे थे कि हमारे मर्डर का षड्यंत्र किसने रचा। और एक दिन महुआ ने बताया कि उसके पास नसीम बानो आई थी। नसीम ने उससे जो बातें की उन्हें सुनकर हम इस नतीजे पर पहुंचे कि जल्दी से जल्दी हमारी संपत्ति का मालिक बनने के लिए सुरेश ने ये कोशिश की। हमारे तन बदन में ये सोचकर आग लग गई कि जिसे गोद लेकर हमने अपना वारिस बनाया वो इतना खतरनाक सपोला निकला। उसी वक्त हमने सुरेश को मजा चखाने का फैसला किया। महुआ को निर्देश दिया कि यदि इस बारे में पुलिस कुछ पूछे तो सचमुच उसे हर घटना से अनजान बने रहना है। हाँ, शुरू में हम ये समझे थे कि नसीम बानो के साथ सुरेश मिला है, इसीलिए एक बार उसके कत्ल की कोशिश की। भगवान का शुक्र है कि वह नाकाम हो गई, वरना तुम्हारे फैलाए षड्यंत्र में फंसकर हम सचमुच अनर्थ कर चुके थे। बस अड्डे पर सुरेश और नसीम के बीच होने वाली बातों से तो हमारे दिमाग में पूरा खाका ही स्पष्ट हो गया था कि हमारे मर्डर का प्लान क्या था। यदि उस वक्त हम नसीम बानो की जगह सुरेश का पीछा करते तो शायद हकीकत से वंचित रह जाते, परंतु नसीब अच्छा था कि बस अड्डे से हमने नसीम का पीछा किया। नसीम को उसकी करनी का मजा चखाने का निश्चय हम उसी दिन कर चुके थे। सो गुप्त तरीके से कोठे में घुसे और तब हमने नसीम, विनीता और तुम्हारी वे बातें सुनी जिन्हें करते वक्त तुम लोग सुरेश की स्वीकारोक्ति पर हैरान थे। वहां हमें अपने असली हत्यारों के चेहरे देखने को मिले और साथ ही यह भी पता लगा कि हमारे मर्डर के जुर्म में हमारे ही बेटे को फंसाने की लगभग सारी तैयारी पूरी हो गई है। ये सोचकर हम भी हैरान हो उठे कि सुरेश नसीम के साथ हमारी हत्या में शामिल नहीं था तो बस अड्डे पर वह ऐसी बातें क्यों कर रहा था जैसे वही हत्यारा हो। फिर हमें लगा कि वास्तव में वह अपने अंदाज में तुम्हें चकमा देने की कोशिश कर रहा है। हमें उसकी नादानी पर प्यार आया। सोचा कि तुम लोगों को धोखा देने की वह कितनी बेवकूफाना हरकत कर रहा है। लगा कि यदि जल्दी ही हमने कुछ न किया तो वह मासूम तुम्हारे जाल में फंस जाएगा। ये बात भी विमल की समझ में आ रही थी कि जो लिफाफा जानकीनाथ थाने में महात्रे के लिए छोड़कर आया है वो उनकी समूची साजिश और थाने में चल रहे ड्रामे को एक ही झटके में धराशायी कर देगा। हाँ रहटू, ये शब्द कहने के साथ ही अच्छी तरह निशाना तानकर विमल ने दाएं पैर से अपना जूता जानकीनाथ के हाथ में दबे रिवॉल्वर पर मारा।
सारे पासे पलटने की मिक्की को सिर्फ एक ही वजह नजर आ रही थी। उसे लग रहा था कि नसीम को किसी तरह उसके और रहटू के संयुक्त प्लान से अपने होने वाले मर्डर की भनक लग गई होगी, तभी तो वह सरकारी गवाह बन गई। जितने सबूतों के आप मुझसे तलबगार थे वे पूरे हो गए हैं या अभी कोई कमी बाकी है? मुझे तुमसे सिर्फ इस सवाल का जवाब चाहिए। सबूत ये है। मिक्की ने अपने दोनों हाथ उसके सामने फैला दिए। मेरे हाथ, मेरी उंगलियों के निशान। हाँ, मैं। उसकी तरफ बढ़ते हुए जानकीनाथ ने कहा, मैं मरा नहीं हूं इंस्पेक्टर। मारने वाले से बचाने वाले के हाथ लंबे होते हैं। मेरा बेटा, मेरा सुरेश बेगुनाह है। मेरे असली कातिल विमल, विनीता और नसीम बानो है। विनीता और विमल को अपने हाथों से सजा दे चुका हूं। नसीम बानो को कानून सजा देगा। मुझे अपने किए पर पश्चाताप नहीं है। खुद को कानून के हवाले करने आया हूं। कानून जो उचित समझे सजा दे, मगर मेरे बेटे को छोड़ दो, ये पूरी तरह निर्दोष है। इस मासूम को तो इन तीनों शैतानों ने अपने जाल में फंसाकर यहां ला बैठाया है। जानकीनाथ की आवाज के अलावा वहां सन्नाटा ही सन्नाटा था। फिंगरप्रिंट्स के रूप में वह एक ऐसा पुख्ता सबूत दे चुका था कि अब लाख कोशिशों के बावजूद खुद को सुरेश साबित नहीं कर सकता था। मिक्की का जी चाह रहा था कि यदि मेरा नसीब इंसान के रूप में सामने आ जाए तो उसके टुकड़े टुकड़े कर दूं, शक्ल इतनी बिगाड़ दूं कि खुद को पहचान न सके। और वह जो सबसे नाटा था, नसीम बानो के ठीक सामने आकर गुर्राया, क्या बक रही थी तू? मिक्की सुरेश का हत्यारा है? सुरेश की पत्नी विनीता ही नहीं बल्कि उसके नौकर तक मिक्की की गरीबी के कारण इससे नफरत करते थे। इस बात के गवाह जानकीनाथ भी हैं कि सुरेश मिक्की से प्यार करता था। मिक्की के दिल में भी सुरेश के लिए उतना ही प्यार था। इस बात का गवाह मैं हूं। मिक्की सुरेश से मिलने अक्सर कोठी पर जाता था। सुरेश के अलावा इससे कोई भी बात नहीं करता था, अतः इसे सीधा सुरेश के कमरे में ही पहुंचा दिया जाता था। उस दिन जब ये सुरेश से मिलने गया तो नफरत से मुंह सिकोड़ते हुए विनीता ने इसे सुरेश के कमरे में जाने की इजाजत दे दी, मगर कमरे में कदम रखते ही मिक्की के होश उड़ गए। सुरेश की लाश अपने कमरे के पंखे में झूल रही थी। दृश्य ऐसा था जैसे उसने आत्महत्या कर ली हो। मारे डर के मिक्की चीख के साथ अभी कमरे से भागना ही चाहता था कि दिमाग में यह ख्याल आया कि सुरेश आत्महत्या क्यों करेगा। मिक्की की समझ में ऐसी कोई चीज या बात नहीं आ रही थी जिसका सुरेश को अभाव हो, और मिक्की यह सोचकर रुक गया कि सर्वसुख संपन्न सुरेश ने भला आत्महत्या क्यों की। कमरे में पैनी नजर घुमाने के बाद मिक्की को सुरेश की ऐश ट्रे में ट्रिपल फाइव के टोटो के बीच चांसलर सिगरेट का एक टोटा नजर आया। अलग रंग का होने के कारण वह दूर से साफ चमक रहा था, जबकि मिक्की अच्छी तरह जानता था कि सुरेश सिर्फ और सिर्फ ट्रिपल फाइव की सिगरेट पीता था। फिर चांसलर किसने पी? सारांश ये कि मिक्की समझ गया कि सुरेश ने आत्महत्या नहीं की, बल्कि उसका मर्डर किया गया है। उस वक्त मिक्की जिस तरह गया था उसी तरह दरवाजा भिड़ाकर वहां से आ गया। सारा हाल मुझे बताने के बाद ये फूट फूट कर रोने लगा। कहने लगा कि जाने किस कमीने ने मेरे भाई की हत्या कर दी, अगर वह मुझे कहीं मिल जाए तो मैं उसके टुकड़े टुकड़े कर दूं। हमने सोचा कि सुरेश की लाश मिलने पर मुमकिन है कि पुलिस इसे आत्महत्या का केस मानकर फाइल बंद कर दे। ऐसी हालत में सुरेश के हत्यारे का पता तक नहीं लगना था।
मैं सिर्फ वो बता रहा हूं जो उस वक्त हमने सोचा, ये अलग बात है कि उसे आज आप गलत करार दे या नहीं। रहटू कहता चला गया, वैसे आप हर पुलिस वाले को अपनी तरह ईमानदार न समझें इंस्पेक्टर महात्रे। मैंने अपने जीवन में ऐसे ऐसे पुलिस अफसर देखे हैं जो थोड़ी सी रकम के लिए न सिर्फ ऐसे सबूतों को अनदेखा कर देते हैं जिन्हें अंधा भी देख ले, बल्कि उन्हें गायब भी कर देते हैं। उसके फेवर में नए सबूत घटनास्थल से बरामद भी दिखा देते हैं जिसे हरे नोट मिले हों। कुछ देर चुप रहने के बाद इंस्पेक्टर महात्रे ने कहा, हालांकि तुम दोनों दोस्त हर सवाल का जवाब बड़ा माकूल दे रहे हो, मगर अभी तक अपने बयान को सच साबित करने वाला कोई ठोस सबूत पेश नहीं कर सके। हाँ, अलका के जिस्म और उसके पास बरामद चाबी पर ही नहीं, बल्कि उसके कमरे के बाहर लटके ताले पर भी मिक्की की ही उंगलियों के निशान पाए गए। उधर जिस ट्रेन ने अलका के दो टुकड़े किए, उसके चालक का बयान है कि बार बार सीटी बजाने के बावजूद लड़की पटरियों पर लेटी रही। उसे शक है कि उस वक्त लड़की बेहोश थी। एक ही सांस में शशिकांत कहता चला गया, हालांकि सबूतों से स्पष्ट हो रहा है कि मिक्की अलका को उसके कमरे के अंदर से ही बेहोश करके रेल की पटरी तक ले गया, मगर हैरानी की बात यह है कि मिक्की मर चुका है, फिर हर स्थान से उसकी उंगलियों के निशान मिलने का क्या मतलब है? फिर तुमने भी वही निशान भेज दिए। हम यह मालूम करने आए हैं कि मिक्की की उंगलियों के निशान तुम्हें कहां से मिले? महात्रे की आंखें हीरो की मानिंद चमकने लगी। आहिस्ता आहिस्ता चलता हुआ वो मिक्की के ठीक सामने खड़ा हो गया तथा उसकी आंखों में आंखें डालकर बोला, बता दूं, ये तुम ठीक नहीं कर रहे हो रहटू। महात्रे ने कहा, दोस्ती के जज्बातों ने शायद तुम्हें पागल कर दिया है। मिक्की को बचाने की जो कोशिश तुमने ऑफिस में की थी वह तो फिर भी जचती थी, मगर यह कोशिश या ऐसा करके तुम दोस्ती का हक अदा नहीं कर रहे हो, बल्कि नादानी कर रहे हो। इस तरह मिक्की तो बचेगा नहीं, तुम भी संगीन जुर्म के मुजरिम बन जाओगे। महात्रे आदि हवालात में बंद सींचों के बीच से ऐसा चमत्कारी दृश्य देख रहे थे जिसकी उन्होंने स्वप्न में भी कल्पना न की थी। रहटू की हालत, उसका एक एक शब्द उनकी दिलचस्पी का बायस था। शशिकांत ने कहा, तुम अपने हाथ उसके खून से क्यों रंगते हो? कानून तो उसे सजा देगा ही।